Skylord, हाँ ये नाम सुन करके तुम्हें वो एक ही चीज याद आ रहा होगा ना कि उस इंसान ने Free Fire कम्युनिटी को किस लेवल तक लेकर गया ई स्पोर्ट्स में, और जब तक वो था तब तक Free Fire की एक भी मनमानी को इंडियन सर्वर में होने नहीं दिया। पार्टनर प्रोग्राम के बंदों से लेकर के हर एक बंदा ना लाइव बंद करके चला जाता था सोने। जब वो बंदा शाम को सात बजे लाइव करता था और सबकी बैंड बजाना चालू करता, जिस बंदे ने इंसाफ दिलाने के लिए तुम लोगों को अपनी जान की रिस्क तक नहीं लेता था, उसको इतने धमकियां आती थी और ऐसे हजारों लीगल नोटिस आते थे, बस वो तुम लोगों की वजह से खड़ा रहता था, लड़ता रहता।
था।
क्या हुआ उसके जाने के बाद तुम सब वही है, एक टाइम पे इंसान भूल जाता है अपनी औकात को।
था। वो
जब Skylord का डेथ हुआ उसके बाद हजारों क्रिएटर्स सामने आए, हजारों लोगों ने videos बनाए, तुम्ही लोगों ने शुरू करा ना जस्टिस फॉर Skylord स्पैम करना।
आया।
और जब तुम सबको जस्टिस दिलाने के लिए उसका भाई सामने आया तो तुम सबने भी अपनी औकात दिखा दी।
ना तो
स्काई के भाई को ही गाली गलौज देना स्टार्ट कर दिया। अरे स्काई तो छोड़ो, उसके माँ बाप तक को तुम लोग गाली दे रहे हो।
दिया। रहे हो।
स्काई जहां भी होगा ना बहुत दुखी होगा तुम लोगों का ऐसी हरकत देखकर। जिन लोगों की वजह से वो इस कम्युनिटी में आया, इस कम्युनिटी के लिए लड़ा, आज वही लोग उसके जाने के बाद उसी के घर वालों को गाली दे रहे हैं। जानना चाहते हो ना क्यों मारा था स्ट्राइक और मेरा क्या होगा, मेरे को कोर्ट होगा, जेल होगा, क्या होगा, ये सब तुम लोग अपने दिमाग से तो कुछ भी comment किए जा रहे हो क्योंकि उस बंदे ने बोल रखा है। चलो आओ तुम लोगों को एक कहानी सुनाता हूं और फिर बताना कि इस कहानी में कौन सा कैरेक्टर सही है और कौन सा कैरेक्टर गलत है। और अगर तुम लोग के पास टाइम होगा तभी कहानी सुनना, क्योंकि यार मैं टाइम वेस्ट करने नहीं आया हूं इधर। तो इस कहानी का कैरेक्टर है अभिषेक, आकाश और एक का नाम रखते हैं नमूना। तो होता कुछ ऐसा है कि अभिषेक अपने बड़े भाई को खो देता है और जब घर में किसी का देहांत होता है ना तो घर वाले, परिवार वाले सब इकट्ठा होते हैं और लोगों को भुलाने की जगह पर और उन्हें रुला रुला करके उनको याद दिलाते हैं।
है।
तो कुछ ऐसा ही होता है अभिषेक के साथ।
हैं।
उसने अपना बड़ा भाई खो दिया था और वो चीजों को भूलने के लिए सोशल मीडिया का यूज कर रहा।
रहा था।
जिस भाई की मिलियन में फॉलोअर्स है, लोग लगातार यूट्यूब पे भी videos बनाए जा रहे थे और उसको वही पुरानी बातें लगातार उसके आंख के सामने आ रही थी। तुम सबके भी घर में भाई बहन हो, जस्ट इमेजिन करो अभिषेक को खुद की जगह पर रख करके कि तुम्हारा भाई तुमसे दूर पढ़ने के लिए गया हुआ और तुम्हें पता है कि वो कभी ना कभी तुम्हारे पास आ जाएगा, तो भी तुम्हें उसकी याद आती रहती होगी।
होगा। हुआ है।
तुम बार बार सोशल मीडिया से उसे कॉल करते होगे, वीडियो कॉल करते होगे, क्योंकि तुम्हें पता है कि तुम्हारा भाई या फिर बहन पढ़ने के बाद तो वापस आ जाएगा ना।
हो गए।
पर यहाँ पर तो इसके पूरा परिवार को पता था कि इसका भाई अब वापस लौटने वाला नहीं है और यही सेम चीज को बार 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 सोशल मीडिया पे अपलोड किया जा रहा था।
और
उसके ऊपर कोई स्टोरी टाइम videos बना रहा है, कभी कोई लाइव एक्सीडेंट का वीडियो डाल रहा है Skylord का, और वो सेम चीज बार बार अभिषेक के फीड में आ रही थी।
तो
अभिषेक का मेंटल कंडीशन तुम लोग समझ रहे हो, वो अभी उतना नॉलेज नहीं है उसको इतना सोशल मीडिया का। और तब उसका साथ देता है एक आकाश नाम का बंदा, क्योंकि अभिषेक ने बोला था कि भाई मुझसे अब ये देखा नहीं जा रहा है, मेरे घर वालों को बार बार सेम चीज दिखाई दे रही है सोशल मीडिया पे, अब इसको प्लीज से बंद करवा दो।
तो दो।
मैंने सबके लिए हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट करा कि जो भी अब videos बना रहे हैं प्लीज से रुक जाइए, उनके घर वालों को ये सब पसंद नहीं आ रहा है। आप अपने एक दो व्यूज के लिए, एक हजार, दस हजार, लाखों सब्सक्राइबर्स के लिए इस तरीके से किसी का मेंटल हालत को टॉर्चर कर रहे हो।
पर
लोग कहाँ मानने वाले हैं? वो खुद को साइंटिफिक तरीके से प्रूफ करने में लगे थे कि नीतीश राजपूत, ध्रुव राठी के जैसे डॉक्यूमेंट्री videos हम बनाते हैं और ऐसे videos मरे हुए इंसान पे videos बना बना करके पैसे बनाना, जस्ट इमेजिन करो कि तुम्हारे घर परिवार का कोई सदस्य नहीं है और उसके ऊपर videos बना करके एक थर्ड पर्सन तुम्हारा पड़ोसी ही वीडियो बना करके पैसे कमा रहा है और उसी पैसे से वो पार्टी कर रहा है।
और
तुम क्या करोगे उसके साथ?
है।
उसको रोकोगे? हमने भी वही करा। उस डॉक्यूमेंट्री वीडियो में इसने लाखों का प्रमोशन कर रखा था, लाखों हजारों रुपए तो लिए ही होंगे। किसी मरे हुए इंसान की वीडियो बना करके उसके ऊपर बैटिंग ऐप का प्रमोशन करना, वही काम इस नमूने ने करा। और इस नमूने ने ना ही अभिषेक के घर वालों से परमिशन लिया इस डॉक्यूमेंट्री को बनाने के लिए। और मेरी अभिषेक की मम्मी से जब बात हुआ था ना, तब उन्होंने मेरे से बोला था कि बेटा इसका मदद करना।
और
और एक माँ की ममता है यार, वो रोने लग गई।
और
तभी मैंने उनको बोला था कि मैं हूँ, मैं मदद करूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप रो मत। फिर मैंने जैसा अभिषेक ने बोला कि भाई इससे प्लीज बात करो, मैंने इस नमूने से बात करा और इसको एक शब्द में ना, मेरा उस टाइम पे खून खौल रहा था बस वो बैटिंग ऐप का प्रमोशन देख करके कि किसी के डेथ पे ये videos बना रहा है, पैसे कमा रहा है और किस तरीके की नीच हरकत कर रहा है। और बस यही वजह से मैंने उसको एक गाली दिया था।
और
और वो भी गाली देने के बाद ना मैंने उसको बोला कि भाई तेरे पे राइट्स है तो तू कुछ भी हगेगा। एंड मैंने उसको गाली दिया तो आई अपोलोजाइज फॉर, क्योंकि कल को तुम भी होते ना मेरी जगह तो ऐसे सेंटिमेंट्स में तुम गाली देते ही देते, क्योंकि तुम्हारे परिवार के ऊपर कोई इस तरीके की कर, हरकत कर रहा है।
दैट पर
उसके बाद हमने रिक्वेस्ट करा उससे कि भाई तू वीडियो हटा ले, उसने मेरे को ब्लॉक कर दिया। और सामने वाले ने तुम्हें अगर ब्लॉक कर दिया हो और वो इस नीच हरकत को स्टार्ट करके कर ही रहा हो, पहले भी हजार बार रोकने के बाद भी किए जा रहा हो किए जा रहा हो, तो तुम क्या करोगे?
और पहले
लीगल एक्शन लोगे? हमने भी वही करा, हमने यूट्यूब के तरफ से लीगल नोटिस भेजा यूट्यूब और हमने वीडियो को टेक डाउन करवाया, हमने फॉर्म जमा करा, यूट्यूब ने रिव्यू करा, उनको कहीं पे गलत लगा तभी तो स्ट्राइक पड़ा ना।
को अब
ये नॉर्मली पढ़ा लिखा हुआ व्यक्ति समझ जाता है, बट अनपढ़ जो लोग होते हैं ना, जो बच्चे होते हैं, जो मुझे comment सेक्शन में आकर के बोल रहे हैं कि बेटा आप जेल की हवा काटना, फेक स्ट्राइक है, फेक स्ट्राइक है।
जो
अरे घोचुओ, फेक नाम की कोई चीज ना इंडियन गवर्नमेंट अलाउ ही नहीं करेगी इंडिया में, क्योंकि जितनी भी गेम्स, जितने भी प्लेटफॉर्म की पॉलिसीज होती है ना, इंडियन गवर्नमेंट बना के देती है, तब वो चीजें रन करती है इंडिया। हमने जस्ट फॉर्म सबमिट करा था, रिव्यू करके स्ट्राइक देना ना यूट्यूब के हाथ में था।
इंडिया में।
फिर इसने क्या करा, जब यूट्यूब ने वीडियो को टेक डाउन करा तो ये लाइव आकर के हम सबकी माँ बहन को गाली देने लगा, अभिषेक को बैक टू बैक हेट दिलवाने लगा।
और
इस नमूने ने Skylord का मरा हुआ चेहरा पर काला धब्बा लगा करके गाली गलौज लिख करके कम्युनिटी पोस्ट करा।
के
इन सारे प्रूफ्स है पड़े हुए मेरे। तब हमने एक और नोटिस भेजा यूट्यूब को लीगल टीम के तरफ से और सिंपली वही करा जो लीगल हो।
पास।
अब जस्ट तुम एक इमेजिन करो कि तुम्हारे घर का परिवार कोई ना हो और उसका मुंह इस तरीके से काला कर दिया गया हो।
अब
पता है चेहरा काला किसका किया जाता है?
है।
जिसने कुछ अपराध किया हो।
तुम मुझे गलती बताओ Skylord ने क्या गलत किया था इस कम्युनिटी के साथ कि उसका चेहरा ब्लैक कर दिया गया। तो बस यही कहानी था कि हमने स्ट्राइक मारा इसको। एक स्ट्राइक मेरे चैनल से लगा और एक स्ट्राइक अभिषेक के चैनल से गया। मैंने इसलिए मारा क्योंकि ये बैक टू बैक मुझे गाली गलौज कर रहा था। यूट्यूब पे भी मेरा नंबर वायरल कर दिया था इसने हर प्लेटफॉर्म पर। मेरी माँ बहन को भी गाली दे रहा था और इतना गाली दिया है, सारे वीडियो रिकॉर्डिंग है, मैं प्रूफ के तौर पर रखा हूँ। और ऐसे हजारों रीजन है जिसकी वजह से इसको स्ट्राइक पड़ी।
है।
इसने अपना ये पूरा वन मिलियन का जो चैनल है ना, ये अपना पूरा नमूने ने खुद के दम पर नहीं, Skylord के दम पर खड़ा करा था। जब Skylord का डेथ हुआ उसके बाद से इसका चैनल ग्रो करना स्टार्ट हुआ। उससे पहले इसको कुत्ता तक नहीं जानता था कम्युनिटी। ये पहले मेरे पास आकर के गिड़गिड़ाता था कि Skylord के फ्रेंड लिस्ट में डलवा दो प्लीज।
में।
ये मुझसे आकर के पूछता था कि टाइटेनियम भाई स्ट्राइक कैसे मारते, मुझे प्रभात गेमर के चैनल पर स्ट्राइक मारना।
प्लीज़। इस है।
Skylord के डेथ के पहले इसके चैनल पर बीस तीस हजार सब्सक्राइबर्स थे और इसने शॉर्ट्स डाल डाल करके Skylord की जितनी ऑडियंस थी सबको अपने तरफ गेन करा और फिर उसी के भाई को गाली गलौज दे करके उसी की ऑडियंस को उसके अगेंस्ट खड़ा कर दिया।
और
अब तुम लोग ना खुद को Skylord की ऑडियंस बताना बंद कर दो, सीरियसली बता रहा हूं, बंद कर दो।
क्यों?
क्योंकि जब स्काई जो भी करता था ना तुम लोग अंधा सपोर्ट करते थे क्योंकि वो सही होता था। आज उसी का भाई उसी स्काई के लिए लड़ रहा है क्योंकि ये नमूना बंदा आकर के उसकी माँ बहन को गाली दे रहा है, Skylord को गाली दे रहा है, बार बार उसके मरे हुए चेहरे पर वीडियोस बना करके उसके ऊपर काला कलर पोत करके नीच हरकत कर रहा है, जिसकी वजह से वो और उसके घर वाले दोनों परेशान हैं इस सिचुएशन को देख करके।
आज
और कल की वीडियो आने के बाद ना सीरियसली बता रहा हूं, सभी टीम्स, लीगल टीम्स जो है ना एक्टिव हो गई है। मेरे भी लॉयर से बात हो गया है, उसका भी अपने साइड से लॉयर से बात हो गया है। क्या करना है अब कोर्ट ही देखेगी, बाकी सारी चीजें कोर्ट में ही डिसाइड होगा। और अब जवाब की बारी इसकी होगी कि इसको किसने हक दे दिया किसी मरे हुए इंसान के मुंह काला करने।
और
क्या इसने अभिषेक के परिवार वालों से पूछ करके उस पर videos बनाया था?
क्या? था।
इसको कौन सी गवर्नमेंट ने ये राइट दे दिया कि किसी मरे हुए इंसान पर डॉक्यूमेंट्री बना करके उस पर बैटिंग ऐप का प्रमोशन करो? और यहीं तक नहीं, इसने लाइव आकर के Skylord का घर का एड्रेस रिवील करा, प्राइवेसी लीक करी, फोन नंबर लीक करा।
और
Skylord तक का ही नहीं, मेरा भी फोन नंबर लीक करा।
मेरा
मेरा जो प्राइवेट मेल है उस तक को इसने लाइव में शो करा है, उस तक को इसने नहीं छोड़ा है। और अगर यदि तुम लोग ये सोच रहे हो कि मैं यूट्यूब से अर्निंग करता हूं या फिर मेरा इनकम सोर्स यूट्यूब है और यूट्यूब नहीं रहेगा, तो तुम लोग एक, एक नंबर के गधे हो यार। यूट्यूब से मेरी जिंदगी का ना दस परसेंट का भी पैसा नहीं आता और यूट्यूब डिलीट नहीं होता। तुम लोगों को एक बात बता दूं, ये क्या होने वाला है आगे वो कोर्ट डिसाइड करेगा, बट let me decide कि किसी सेंटिमेंट्स को हर्ट करना, किसी के मरे हुए भाई के ऊपर काला कालिक पोतना, उसके ऊपर वीडियो बना करके बैटिंग ऐप का प्रमोशन करना, और ऐसे बहुत सारे हजारों गलतियां हैं, जैसे लाइव आकर के गाली देना, लाइव लोकेशन लीक कर देना, फोन नंबर लीक कर देना और फेक एलिगेशंस लगाना।
और
इसने बहुत सारे ऐसे फेक एलिगेशंस अपने लाइव यूट्यूब चैनल पर आकर के लगाया है। सभी रिकॉर्डिंग, सभी प्रूफ्स पड़े हैं और मेरे पास हजारों धमकियां आ रही है बैक टू बैक, डिस्कॉर्ड पे, इंस्टाग्राम पे मारने तक की धमकी आ रही है, जो कि ये खुद करवा रहा है। तो यदि मुझे कुछ भी होता है तो उस सबका जिम्मेदार ये होगा, इसके घर वाले होंगे। और मैं ये सारे प्रूफ्स को अपने लॉयर पे तो भेज ही दिया हूँ और सेम चीज तुम सबसे शेयर कर दिया है। बाकी प्रूफ्स के लिए मैं अगली वीडियो में अच्छे से तुम लोगों को प्रूफ दे दूंगा। बाकी तुम लोग बताना अपने भाई को जस्टिस दिलाने के लिए तुम भी यही करते या नहीं।
तो
बस आज की वीडियो में इतना ही और नेक्स्ट वीडियो में मैं अच्छे से बात करूंगा, डीपली एक्सप्लेन करूंगा तब तक के लिए अपना ध्यान रखना और मस्त एंजॉय करो। फर्स्ट जनवरी बनाओ तो अपने लाइफ का पहला चैप्टर है 2024, हाँ यही तो भाई मजे करो यार और टाइम वेस्ट मत करो, जो बीत गई सो बात गई। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।